कल दो अगस्त की देर शाम साथ बजे कोड़ा प्रखन के मक्दुम पूर पंचायत के नंद ग्राम जरलाही गाउं में रहने वाले सुभास यादव के घर को आग लगा दी गई हुआ यूगी आपसे विवाद को लेकर सुभास यादव के घर को जला कर राक कर दिया गया इस खटना को लेकर सुभास यादव और उनके परिजनों ने बताया कि वरुन कुमार, अजय यादव, शोन कुमार लाल, चंदन यादव, नितीज कुमार और राम बहादुर ने बीती रात मेरे घर को आग लगा कर जला कर खाक कर दिया आग लगाया है, को लगाया है, बरुन कुमार, नितीज कुमार, आजय यादव, सुखाय यादव का बेटा है, मुकोय यादव, याई सब लगाया है क्यों आग लगाया है, कोई आपसी दुस्मानी है आपसे आपसी दुस्मनी नहीं है, वोई मडर केस के लिए लेकर दुस्मनी है, हम लोग जब आग देखें तो आये तो इस जिगत बगर में गोली छोड़ने लगा, कोन गोली छोड़ने लगा? यही सब मिलके, क्या नाम था उसके? बरुन कुमारा जय यादव यही सब, कहां गोली छ हम रहा गोतनी का है, वहीं इस घटना को लेकर दीपक कुमार यादव का कहना है कि बहुत दिनों से चल रही आपसी रंजिस के कारण, कल शाम साथ बजे मेरी घर को आग लगा दिया गया, यह आग लगाया गया है, किसके दौरा? यह बरुन कुमार यादव के दौरा आजय क्यों जलाया उसे कोई आपकी आपसी रंजिस थी क्या? नहीं, पहले से सब था मेटर दुस्मनी के कारण जलाया गया है, कब आग लगाया गया? यह साम में साथ बजे लगाया है, आपका क्या नाम हुआ? दीपक कुमार यादव क्या घटना घटना हुए? घटना हुआ कि ह हम लोग को पता लगा हम सरपंच है म्मगदमपुर चाइट साम में करके बोला गया कि आप लगाया है वारिस हो रहे है तो रात में दने आया आए अभि आ देखें लगाय वह सची है उसमों तो यह आप लोग पेस मत्क्छ में कर अजिसे ना लग लगे साथ अ पर आपका ल प्रिशासन से इंसाफ और मुआबजे की गुहार लगा रहे हैं सुरक्षा के मानकों से मत कीजिए समझोता अन्यता हो सकता है बड़ा खत्रा हार स्कूल हार कोचिंग हार कंप्यूटर सेंटर और हार रेस्टोरेंट के साथ अपने सभी विवसाइक प्रतिष्ठानों में लगाएं फायर एक्स्टिंगशर यानी अगनी शमनियंट उच अस्तरिया प्रीमियम कॉलिटी के फायर एक्स्टिंगर के लिए संपर्फ करें सती सिक्यूरेटी नियर रिशी भवन पाउडर, गैस और केमिकल हर फॉर्म में उपलब, स्टेंडर कॉलिटी भी और प्रीमियम कॉलिटी भी सती सिक्यूरेटी नियर रिशी भवन बड़ा बज़ार कटिहार फोन नमबर 06452-242-573 मोबाइल नमबर 9297-979709 मत करे लापरवाही, नहीं तो हो सकती है बड़ी तबाही